हाँ भाई, क्लास 157 सेम वही सिनोनिम्स हैं, तो <clears throat> सिनोनिम्स कर रहे हैं। आज का पहला वर्ड है टिमिड, जो आपका करावा भी होगा कहीं ना कहीं, एंटोनिम में शायद आया था एक टिमिड। टिमिड का मतलब होता है डरपोक, ठीक, टिमिड मीन्स डरपोक, कायर भी आप कह सकते हैं, ठीक है। तो इसके सिनोनिम्स बताने हैं, एग्जाम में बहुत इजी इजी आए हुए हैं आपके NDA में, तो एंटोनिम 10 नंबर, 10 नंबर सिनोनिम इस तरीके से आते हैं, तो बहुत इजी हैं। तो इसको विशेष रूप से सिनोनिम्स एंटोनिम्स को विशेष रूप से ध्यान देना है। हाँ भाई, टिमिड का मतलब है, टिमिड मीन्स होता है कायर। <clears throat> तो कायर के लिए इन्होंने वर्ड दे रखा है, एक तो शाय दे रखा है, शाय, एस एच वाई, शाय, और एक दिया है इन्होंने डिफिडेंट। इस वर्ड को मैं लिख रहा हूं यहां पर, डिफिडेंट, डिफिडेंट। एक कॉन्फिडेंट होता है, कॉन्फिडेंट का होता है डिफिडेंट। कॉन्फिडेंट होता है विश्वास पात्र, विश्व, सॉरी विश्वस्त, जिसको पूरा विश्वास होता है। लेकिन जो टिमिड कायर होते हैं इनको अपने ऊपर विश्वास नहीं होता, तो इसको डिफिडेंट कहा जाता है। कॉन्फिडेंस का उल्टा डिफिडेंस और कॉन्फिडेंट, इसका मैं लिख देता हूं अपोजिट, अपोजिट है इसका कॉन्फिडेंट, डी ई एन टी है, ध्यान रखना है ना। कल एक कॉन्फिडेंट भी कराया था, डी ए एन टी, विश्वास पात्र, ट्रस्ट वर्दी। ये वर्ड आपको ध्यान, दस दस नंबर के आते हैं तो आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। हाँ भाई, दूसरा वर्ड, सॉरी तीसरा वर्ड है कावर्डली। कावर्ड भी बताया था आपको डरपोक के लिए, कावर्ड, टिमिड। नेक्स्ट है एफ्रेड। एफ्रेड मीन्स डरना, भयभीत होना, एफ्रेड। और अगर आपको ध्यान हो प्रीपोजिशन की थी एफ्रेड ऑफ, ठीक है, मुझे अंधेरे से डर लगता है, I am afraid of, ठीक, I am afraid of, of आता है। और एक वर्ड और है फियरफुल, एक वर्ड है फियरफुल, फियर डर से भरा हुआ, फियरफुल। तो ये सारे के सारे वर्ड टिमिड है, अच्छा वर्ड है, इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको आपको ध्यान रखना है। इंपॉर्टेंट वर्ड है टिमिड। क्लियर, पहला वर्ड आपका कंप्लीट, पहला वर्ड हो गया कंप्लीट आपका। दूसरा वर्ड, वर्ड नंबर सेकंड, हाँ भाई अगला वर्ड है transient, T R A N S I E N T, transient. Transient का मतलब होता है परिवर्तनीय, चेंज होने वाला। ट्रांजिएंट मीन्स परिवर्तनीय, चेंज होने वाला, और इसको अल्पकालीन भी कह सकते हैं, अल्पकालीन। भाई देखो जो चेंज होता रहता है, थोड़े थोड़े समय के बाद चेंज होता है, उसको हम अल्पकालीन भी कहते हैं। कालीन, अल्पकालीन, थोड़े समय के लिए, शॉर्ट लिविंग। और इसका पहला वर्ड देखें, टेम्पोरेरी है, बिल्कुल सही बात है, ट्रांजिएंट है, चेंज होने वाला है, चेंजिंग होता रहता है, तो टेम्पोरेरी कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड फ्लीटिंग। फ्लीटिंग का मतलब होता है, जैसे कहते हैं ना टाइम भाग रहा है, टाइम is fleeting, fleet करना, तो इसका मतलब चेंज हो रहा है, टाइम is fleeting. Momentary है, थोड़े समय के लिए, मोमेंट्री है, क्षणिक है। और हेस्टी का मतलब होता है तेज। हेस्टी का मतलब होता है हेस्ट, मेक ए हेस्ट आपने सुना होगा, जो तेजी से चीज़ें परिवर्तन होती रहती हैं, चेंज होती रहती हैं, तो सबसे अच्छा वर्ड इसका चेंजिंग है। चेंजिंग, मोमेंट्री भी है, चेंजिंग भी है, ठीक। फ्लीटिंग वर्ड बहुत अच्छा आया है, फ्लीटिंग, टाइम is fleeting, भाग रहा है, उड़ रहा है, ठीक है, तो फ्लीट करना सही है। <clears throat> नेक्स्ट वर्ड, थर्ड वर्ड, तीसरा वर्ड आ रहा है आपका, थर्ड वर्ड, तीसरा word tremendous, T R E M E N D O U S, tremendous. Tremendous का मतलब होता है विशेष, ट्रीमेंडस मीन्स विशेष, ट्रीमेंडस मीन्स विशेष। हाँ भाई, ट्रीमेंडस मीन्स विशेष, बल्कि विशेष से आप विशाल कह सकते हैं, व्यापक। ट्रीमेंडस विशेष भी है, व्यापक भी है, तो विशेष व्यापक, तो बड़े से लिया है, इसमें साइज से आपको लेंगे थोड़ा सा, आकार से आपका विशेष रूप से है इसमें आकार, जैसे ह्यूज, विशाल है तो ह्यूज है, एनॉर्मस है, वास्ट है, V A S T vast, immense है, जिगेंटिक, बहुत अच्छा वर्ड कई बार आया हुआ है, जिगेंटिक, ह्यूज, ठीक, इमेंस। वो जो वर्ड आप नोट्स में देख रहे हैं वो देख ही रहे हैं, मैं तो इसको इसलिए लिख रहा हूँ बार बार कि जो वर्ड और इम्पोर्टेंट है इससे रिलेटेड <clears throat> या इसमें जो वर्ड अच्छे हैं मैं इसको आपको बार बार इसलिए रिपीट कर देता हूँ। एक ईडियम किया था जिसको बार बार हम करते हैं, time and again, time and again, bar bar, repeatedly, frequently.
बार बार मैं इसको रिपीट करता रहता हूँ, ठीक है। तो फ्रिक्वेंटली के लिए टाइम एंड अगेन एक ईडियम है। ट्रिमेंडस आपका हो गया, विशाल आकार का, तो जिगेंटिक, ह्यूज, इमेंस, ठीक है। ये वर्ड मेन वाले वर्ड थे, तीन वर्ड आपके हो चुके हैं। फोर्थ वर्ड, वर्ड फोर्थ कर रहे हैं, ट्रिमेंडस हो गया। Triumph, T R I U M P H, triumph का मतलब विजय होता है, विजय, विजय, सफलता, विजय और सफलता, ट्रायम्फ। और ट्रायम्फ के संग यदि आपको ध्यान हो प्रीपोजिशन ओवर बताई थी, जैसे गुड, हमेशा जो अच्छाई होती है वो बुराई पर विजय होती है, विजय प्राप्त करती है। तो goodness always triumphs over evil, तो ट्रायम्फ्स ओवर, ओवर आता है हमेशा प्रीपोजिशन। अब इसके वर्ड देखें, विजय के लिए आपको काफ़ी सारे वर्ड तो खुद ही पता है, जैसे विक्ट्री पता है, विक्ट्री, विक्ट्री बहुत अच्छा वर्ड है। एक कॉन्क्वेस्ट वर्ड है, कॉन्क्वेस्ट, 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 सॉरी क्यों है ये, क्यों कॉन्क्वेस्ट है। और एक वर्ड है मास्टरी, और एक वर्ड अचीवमेंट, उपलब्धि के लिए भी। जब आप किसी चीज़ पर महारत हासिल कर लेते हो तो वो आपकी उपलब्धि होती है और आपकी उस पर क्या होती है, मास्टरी हो जाती है, आप उस काम में निपुण हो जाते हैं। तो मास्टरी, ठीक है, आपका पूरा कंट्रोल हो जाता है। तो कंट्रोल ओवर, ध्यान होगा, प्रीपोजिशन जो आती है कंट्रोल ओवर, ध्यान देना इस बात पे भी, है ना, कंट्रोल। तो चार वर्ड आपके हो गए हैं, चार वर्ड हो गए। फिफ्थ, पांचवा वर्ड ट्रस्ट। हाँ भाई, ट्रस्ट, ट्रस्ट मीन्स विश्वास। बहुत इजी इजी वर्ड भी आते हैं, तो हम पहले बेसिक से लेके चल रहे हैं, फिर जितने भी आपके आज तक एग्जाम में आए हुए हैं, जहाँ तक अवेलेबल हैं, सपोज 2020 का कोई पेपर अवेलेबल है, 2019 का अवेलेबल है ही है, तो जो भी अवेलेबल पेपर हैं रिवर्स से शुरू में तक जहाँ तक भी अवेलेबल है, सारे के सारे आपके जो सिनोनिम्स हैं, एंटोनिम्स हैं, वोकैब है, स्पोर्टिंग द एरर्स है, सबको प्रैक्टिस करना है, ठीक। चलो जी करते हैं। ट्रस्ट माने विश्वास, तो पहला है बिलीव, विश्वास, फेथ, फेथ माने विश्वास, और एक वर्ड जैसे रिलायंस, ये जो रिलायंस इंडस्ट्री है इसका रिलायंस का मतलब ही विश्वास होता है, रिलायंस हो गया। विश्वास के लिए कॉन्फिडेंस भी आता है, ठीक है। एक वर्ड क्रेडिट भी होता है, क्रेडिट, और एक वर्ड होप भी होता है, आशा, उम्मीद। क्लियर? तो ट्रस्ट का मतलब फेथ भी है, कॉन्फिडेंस भी है। अब ये क्रेडिट कैसे है? जैसे आपको ध्यान होगा कोई आविष्कार किया, कोई बहुत अच्छा काम किया, तो all the credit goes to this person, all the credit of development goes to suppose Modi, Modi ji. तो उसमें क्या होता है, श्रेय। श्रेय का मतलब कहीं ना कहीं वो ट्रस्ट के रूप में, कहीं ना कहीं फेथ के रूप में, कहीं ना कहीं उसके सम्मान के रूप में क्रेडिट होता है। और एक होता है डेबिट। डेबिट हानि के लिए मान सकते हैं और क्रेडिट आपका बैलेंस। जैसे जो बैंक में आपका क्रेडिट अगर लिखा हुआ है तो इसका मतलब आपके पैसे बैंक में जमा हैं, ठीक है। विश्वास, क्रेडिट विश्वास के लिए आता है और डेबिट अविश्वास के लिए आता है। बैंक आपके पैसे को अगर उन्होंने क्रेडिट लिखा हुआ है तो क्रेडिट का मतलब आपके पैसे बैंक में हैं, एक लाख रुपए क्रेडिट है, ठीक है। एक लाख में से आपने बीस हज़ार रुपये निकाल लिए हैं तो बीस हज़ार रुपये वो डेबिट करना पड़ेगा उनको, D E B I T. एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। छठा वर्ड अगली, यू जी एल वाई। अगली माने बदसूरत, भद्दा, ठीक। और हिंदी में कुछ वर्ड, जैसे हिंदी में कह रखा है कुरूप, कुरूप, बदसूरत जो सुंदर ना हो, अगली, यू जी एल वाई अगली। तो अगली बदसूरत के लिए निगेटिव सेंस में आता है। तो पढ़ते हैं, एक तो वर्ड है homely, H O M E L Y, घरेलू। होमली का मतलब बिल्कुल साधारण है, जिसमें कोई पॉलिश नहीं है, प्लेन, बिल्कुल साधारण। रिपल्सिव लिखा है, हाइडियस लिखा है, इल लुकिंग। रिपल्सिव कहीं हमने देखा नहीं वैसे लिखा हुआ एग्जाम में, लेकिन पढ़ना है। एक इल लुकिंग तो है, इल लुकिंग, गुड लुकिंग होता है ना, उसका इल लुकिंग बना देते हैं। तो रिपल्सिव याद रखना, आया हुआ तो नहीं है। एक वर्ड इसमें और दे रखा है हाइडियस, छिपा हुआ होता है वैसे हाइडियस। तो इसका मतलब यही मान लें कुरूप है, बदसूरत है, फेम नहीं है, उसकी प्रसिद्धि नहीं है, क्योंकि दरअसल में जो सुंदर होगा, स्मार्ट होगा, तो उसकी प्रसिद्धि, फेम, फेम से मतलब यहाँ पर पॉपुलैरिटी से है। तो यहाँ पर सब चीज़ें निगेटिव वर्ड लेंगे, इल लुकिंग और रिपल्सिव, याद रखना है आपको, है नहीं है। लेकिन ये वर्ड जो है इल लुकिंग या आपका बेसिक वर्ड में ही मिल जाएगा, ऐसे कोई दिक्कत नहीं। सेवेंथ वर्ड हाँ भाई, सेवेंथ वर्ड करते हैं अगली के बाद, यूनिक। यूनिक का मतलब है अपने में इकलौता, अनुपम, अद्वितीय, जिस जैसा दूसरा ना हो, अपने आप में इकलौता, यूनिक। यार वो तो यूनिक व्यक्ति है, इसका मतलब उस जैसा कोई हो ही नहीं सकता। ठीक है, तो इसके वर्ड चेक करते हैं। मैचलेस, इसका कोई मैच नहीं है, रेयर है, अनकॉमन है। और एक वर्ड जो आपके यहाँ आया था एक्सेप्शनल, ये आपके यहाँ एक्सेप्शनल, ये आया था आपके यहाँ 2013 में, सिनोनिम्स में पूछा गया था। तो एक्सेप्शनल, यूनिक का एक्सेप्शनल। चलो ठीक है, कर दो इसको।